हेलो एवरीवन, Rekha Recipe में आपका स्वागत है। आज मैं samosa बनाने जा रही हूँ। samosa खाना तो सबको पसंद होता है, लेकिन इसको बनाने में झंझट लगता है। लेकिन मैं आज बहुत ही सिंपल और इजी तरीके से बताऊँगी, जिससे कि आप samosa घर में आसानी से बना पाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो samosa बनाने के लिए सबसे पहले डो तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो कप Maida लिया है। Maida में डालेंगे एक चम्मच अजवाइन का। अजवाइन डालने के बाद इसमें दो चम्मच घी डालेंगे। अगर आप चाहते हैं कि samosa का ऊपर का लेयर क्रिस्पी बने तो आप घी ज़रूर डालें Maida में, और इसको ठीक से मिला लें। एक मिनट तक इसको मिलाएंगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इसको कैसे मिला रही हूँ। अब इसमें धीरे धीरे पानी डालेंगे, एक साथ पानी ना डालें, धीरे धीरे पानी डाल के इसको आटा के फॉर्म में लाएंगे। यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा पानी डाला, इसको फिर से मिलाएंगे। जो रोटी का डो होता है ना सॉफ्ट वाले, उससे थोड़ा सा हार्ड डो बनाना है इसका, तभी हमारा samosa अच्छे से क्रिस्पी बनेगा। तो यहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आटा को मिला लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरह से आटा को समेट के ऐसे एक जगह कर लेंगे इस तरह से, और इसको रख के कम से कम इसको पंद्रह मिनट के लिए ज़रूर रखें। ये भी बहुत ज़रूरी है, इससे भी हमारे samosa का जो ऊपर का लेयर है वो सॉफ्ट और क्रिस्पी बनेगा। तो इसको पंद्रह मिनट के लिए साइड में रखते हैं। तो चलिए तब तक अंदर में जो भरने के लिए होता है ना, मसाले भरते हैं, आलू का samosa है तो वो बनाते हैं। तो यहाँ पर स्टफिंग के लिए मैंने लिया है एक प्याज, एक हरी मिर्च, थोड़े से काजू रखे हैं मैंने, और थोड़ा सा मैंने लहसुन और अदरक को काट के रखा है। तो अब पैन में डालेंगे यहाँ पर दो चम्मच तेल। दो चम्मच तेल डालने के बाद तेल को गर्म होते ही उसमें जो हमने मसाले काट के रखे हैं, प्याज वगैरह सारा डाल के उसको भून लेंगे। प्याज को थोड़ा सॉफ्ट कर लें, इससे हमारे आलू का जो फिलिंग भरेंगे वो बहुत ही स्वादिष्ट बनेगा। प्याज पकने के बाद इसमें आलू डालें। प्याज को सिर्फ एक मिनट भूनें, एक मिनट से ज़्यादा प्याज को ना भूनें। और जब इसमें आप आलू डालते हैं उस टाइम में गैस को कम कर दें। यहाँ पर आधा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच हल्दी, हल्दी की मात्रा थोड़ा कम रखें, आधा चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर, आधा चम्मच ये भुना हुआ जीरा पाउडर, और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम Garam masala, और आधा चम्मच यहाँ पर नमक डालेंगे।
अब इन सारी चीज़ों को हीट कम रखें और धीरे धीरे इसको भूनें। ये भी एक ज़रूरी पॉइंट है। अगर आपका स्टफिंग में नमी रहेगा, ठीक से वो भुनाएगा नहीं तो अंदर से ऊपर से तो आपका समोसा क्रिस्पी बन जाएगा, लेकिन जब आप उसको रख देंगे तो थोड़े ही देर में वो अंदर से सॉफ्ट हो जाएँगे। मतलब हमारा समोसा जो है वो कुरकुरा नहीं रहेगा। तो इसीलिए स्टफिंग को धीरे धीरे भूनें, पूरे पानी कुछ भी नहीं रहना चाहिए, ठीक से सूख जाए इतना तक भूनें। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा काजू को साइड में घी डाल के हल्का सा फ्राई कर लूँगी। कच्चा काजू डालेंगे ना उससे उतना अच्छा स्वाद नहीं आएगा, हल्का सा इसको रोस्ट करने से स्वाद अच्छा हो आ जाएगा। हल्का सा भून लेने के बाद मैंने काजू को इसी में मिला दिया। तो यहाँ पर हमारा समोसे के अंदर भरने के लिए स्टफिंग तैयार है। तो इसको अब ठंडा होने के लिए साइड में रख देते हैं। तो यहाँ पर Maida को देख लेते हैं। तो पंद्रह मिनट हो चुके हैं, अब इसको एक बार फिर से मिला लेंगे। थोड़ी देर आटा को मसल लें इस तरह से। उसके बाद आपको जिस साइज़ का समोसा चाहिए उस साइज़ का डो काट लें। छोटे बड़े जिस साइज़ का समोसा आपको बनाना है उस साइज़ का इस तरह से लोई काट लेंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा मैंने सूखा Maida रखा है, कप में थोड़ा सा पानी रखा है समोसा को चिपकाने के लिए। और ये हमारी आलू की जो फीलिंग है वो ठंडा हो चुका है। चलिए बनाते हैं। तो पहले एक डो लेकर उसको जैसे रोटी बेलते हैं ना वैसे बेल लेंगे। अगर आप रोटी बनाने जानते हैं फिर पहला बार में ही आपका समोसा बहुत ही अच्छा बनेगा। और अगर आपको रोटी बनाने नहीं आता तो आपको थोड़ा टाइम लगेगा, दो तीन बार लगेगा इसको बेलने में। इस तरह से मैंने रोटी जैसे बेल लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको बीच से ऐसे कट करेंगे। बीच से कट किया, अब इसको ऐसे उठाएंगे और जो कट किया है जो भाग, उस भाग के उसी भाग में हल्का सा पानी लगाएंगे। और ये देखिए मैं कैसे कोन की जैसे बना रही हूँ। ऐसे पानी लगाएंगे, ऐसे मोड़ने के बाद ऊपर से इस तरह से पानी लगा, इससे वो चिपक जाएगा। और यहाँ पर देखिए इस साइड वाले को लेकर ऐसे उसके ऊपर चिपका, जैसे मैं चिपका रही हूँ। और बस ऐसे कोन के जैसे बन जाएगा। और इसमें जो आलू है वो डालेंगे। आलू का स्टफिंग डालने के बाद इसको उतना ही डालें जितना कि ठीक से भरें, ज़्यादा बाहर निकलने तक ना डालें, नहीं तो वो फट जाएगा, गिरने लगेगा आलू। तो इस तरह से डाल के उसको दबा देंगे। अब इसमें साइड में फिर से पानी लगाएंगे। पानी लगाना बहुत ज़रूरी है, इससे वो ठीक से चिपकेगा। यहाँ पर देखिए मैंने पानी लगाया। अब देखिए मैं इसको मोड़ूंगी कैसे, ये जो बीच में है जो बीच में सेंटर में आता है उसको एक यहाँ पर एक थोड़ा सा फोल्ड करेंगे और बस इसको ऊपर से ऐसे दबा देंगे। यहाँ पे देखिए ये कैमरा थोड़ा ऊपर चला गया है। यहाँ पे देखिए मैं ऐसे करके इसको दबा दूँगी और बस यहाँ पे हमारा समोसा बन के तैयार है। तो देखिए कितना आसान है समोसा बनाना, बहुत ही इजी है। अब इसी तरह से मैंने सारे समोसे को बना लिया। ऐसे बीच से मोड़ा, फिर इसके ऊपर ऐसे पानी लगाया, फिर इधर वाले साइड को इस तरह से दूसरे साइड को ऐसे डाला और बीच में आलू डाल के कोन बना के बीच में इस तरह से आलू डाल के ऐसे दोनों को इस तरह से दबा दिया। बस हमन सारे समोसे बना लिए। अब तल लेंगे। तलने के लिए यहाँ पर मैं बोल रही हूँ तेल को जब आप तेल डालें कढ़ाई में तो उसको ज़्यादा गर्म ना होने दें। तेल को पहले गर्म कर लें ठीक से, उसके बाद गैस को बिल्कुल कम कर दें। हीट ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसका कारण मैं बता रही हूँ, अगर आप कम हीट में, नॉर्मल हीट में इस तरह से तलेंगे तो यहाँ पे देखिए ये ऊपर का भाग कैसे प्लेन आया है और ये देखने में अच्छा लगता है। अब मैं दूसरा बैच तलूँगी तो उसको मैं तेल को ज़्यादा हीट रहेगा उसमें तल के दिखाऊँगी। वो समोसा आप देखेंगे वो कैसा होगा। जो ज़्यादा गर्म तेल है उसमें इस तरह से डालें। इसीलिए मैं बोल रही हूँ कि ज़्यादा गर्म तेल में समोसा को ना तलें, नहीं तो ऊपर से देखने में वो बबल्स आ जाते हैं और वो देखने में अच्छे नहीं लगते हैं। तो मैंने पहला वाला कम में डाला और ये देखिए ये मैंने ज़्यादा करके डाला। यहाँ पे देखिए समोसे के ऊपर ये बबल्स आ गया, तो ये देखने में थोड़े अच्छे नहीं लगते हैं। तो अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है, थोड़ा पेशेंस रख के गैस को कम रखें और इस तरह से तलें नॉर्मल हीट पर, तो समोसा ज़्यादा देखने में अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने सारे समोसे को तल लिए हैं और इसको मैं इस तरह से इस तरह से रख रही हूँ। और यहाँ पर मैंने दोनों तरह के चटनी रखा है। समोसा को एंजॉय कीजिए। रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, कोई सवाल हो, आपका कमेंट हमें मोटिवेट करेगी।